स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। जबकि worksheet नंबर थर्टी वन आई है, इसे अच्छे से लेबल कर लीजिए, डेट डाल दीजिए, क्लास सब्जेक्ट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिख लीजिए। चलिए प्यारे बच्चों, इसे पढ़ना शुरू करते हैं। तो आज हम लोग पढ़ेंगे लाइट के बारे में। यहाँ देखिए पिक्चर नंबर वन में आप देख पा रहे होंगे कि किस तरह से डेंटल जो है आपके दांत निकालने के लिए एक शीशे का इस्तेमाल कर रहे हैं। यहाँ पे भी आप देख पा रहे होंगे कार चालक जो है, कार ड्राइवर जो है, वो किस तरह से एक बैक मिरर से पीछे का व्यू देख रहा है, है ना। यहाँ लिखा है प्लेइंग विद स्फेरिकल मिरर, यानी स्फेरिकल मिरर जो होते हैं, गोल मिरर जो होते हैं, उनके साथ आज हम लोग खेलेंगे, देखेंगे, समझेंगे और जानेंगे। यहाँ लिखा है have you ever seen your image in a newly brought stainless steel plate और इन अ स्टेनलेस स्टील स्पून। क्या कभी आपने स्टील की प्लेट या फिर स्टील के चम्मच में अपने चेहरे को, अपनी परछाई को देखने की कोशिश की है? If no, अगर नहीं, go to the kitchen, kitchen में जाइए and note down what you observe, और नोट डाउन कीजिए कि आपने क्या देखा। If yes, अगर आपने देखा है, इट्स टाइम टू रिकैप, अगर आपने देखा है तो भी जाइए उसे रिकैप कीजिए कि आपने क्या देखा है। अब देखिए यहाँ पे आपको बताते हैं कि आपने क्या देखा होगा। देखिए बोलते हैं a curved shiny surface of a spoon act as a mirror, यानी कि जो आपका मिरर है, जो सॉरी स्पून है, उसका जो इस तरह से कर्व शाइनी सरफेस है, सतह है, वो कैसा बिहेव करता है, मिरर जैसा बिहेव करता है, है ना, आईने जैसा बिहेव करता है। The most common example of the curve mirror is spherical mirror, यानी कि जो आपके कर्व मिरर होता है, ऐसे घूमे हुए मिरर होते हैं, उसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल क्या होता है, स्फेरिकल मिरर होता है। अब बोलते हैं type of spherical mirror, spherical mirror के कितने प्रकार होते हैं, तो बताते हैं if the reflecting surface of a spherical mirror is concave, कहते हैं कि अगर रिफ्लेक्टिंग मिरर है स्फेरिकल मिरर तो उसे हम कॉनकेव कहते हैं। The inner surface of spoon, जैसे कि आपके स्पून के अंदर का area, inner surface of spoon, ठीक है, it is the concave mirror, इसको हम लोग क्या कहेंगे, कॉनकेव मिरर कहेंगे। If the reflecting surface is convex, अगर आपका रिफ्लेक्टिंग सरफेस कॉन्वेक्स है, the outer surface of a spoon, जैसे कि आपके स्पून के बाहर का हिस्सा, then it is a convex mirror, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, कॉन्वेक्स मिरर बोलेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, thus there are two types of spherical mirror, one concave and second is convex. जो आपका कॉनकेव है वो देखिए यहाँ लिखा हुआ है इनर साइड ऑफ स्पून, इसमें आपको अपने चेहरा उल्टा नज़र आता है। और जो आपका कॉन्वेक्स मिरर है, ये रहा आउटर साइड ऑफ स्पून, ये आपका चेहरा सीधा नज़र आएगा, ठीक है, कॉनकेव और कॉन्वेक्स क्लियर है। आगे चलते हैं अब हम लोग, यहाँ देखिए आपको लिखा हुआ है Image. The appearance of an object produced by reflection from a mirror is called its image. कहते हैं तस्वीर क्या है, परछाई क्या है, इमेज क्या है, तो बताते हैं कि कोई ऑब्जेक्ट का जब रिफ्लेक्शन होता है शीशे पर, मिरर पर, तो वो आईना या शीशा या दर्पण जिस जो भी आप कहते हैं उसके ऊपर एक तस्वीर आपको नज़र आने लगती है। वो तस्वीर असलियत में क्या होती है, रिफ्लेक्शन होती है असली वस्तु की, और उसको ही हम लोग इमेज कहते हैं। अब यहाँ देखिए आपको बोलते हैं image formed by spherical mirror. Spherical mirror में किस तरह से इमेज बनती है, तो बोलते हैं an image formed on a screen is called a real image. ठीक है, क्या बोलते हैं, अगर कोई इमेज फॉर्मेड होती है एक स्क्रीन के ऊपर, वो आपकी रियल इमेज कहलाती है। The image formed by a plane mirror can not be obtained on a screen. कहते हैं कि जो प्लेन मिरर है उसके ऊपर आप कोई भी तरह की स्क्रीन के ऊपर तस्वीर नहीं देख पाते हैं। Such an image is called a virtual image, और ऐसी इमेज को हम लोग क्या कहते हैं, वर्चुअल इमेज कहते हैं। The image formed by a concave mirror can be smaller और larger in size than the object. कहते हैं कि कॉन्केव मिरर पर बनने वाली जो तस्वीर होती है वो असली ऑब्जेक्ट से छोटी या बड़ी हो सकती है साइज़ में। The image में ऑल्सो बी रियल और वर्चुअल, और इसकी इमेज जो है रियल और वर्चुअल होगी। ठीक है, यहाँ बोलते हैं कॉन्वेक्स मिरर का क्या रहेगा, convex mirror form a virtual and erect image of an object. The image format is the always smaller than the object. ठीक है, कहते हैं इसमें जो इमेज बनेगी वो वर्चुअल और इरेक्ट बनेगी, और इसके अलावा बोलते हैं कि जो इमेज होगी वो ऑब्जेक्ट से छोटी होगी हमेशा। क्लियर है, आगे चलते हैं। यहाँ देखिए आपको लिखा है use of spherical mirror. Spherical mirror के क्या क्या यूज़ हो सकते हैं। अगर हम कॉन्केव की बात करें तो concave mirror use to dentist, dentist उसे यूज़ करते हैं, जैसा कि आप इमेज नंबर वन में देख सकते हैं। In enlarging image of the teeth, यानी हमारे दांत की जो इमेज है उसको बड़ा करने के लिए डॉक्टर्स कॉन्केव मिरर का इस्तेमाल करते हैं। The reflector of torch, torch जो आप लोग यूज़ करते हैं उसके आगे रिफ्लेक्टर के तौर पे लगा होता है। हेडलाइट्स ऑफ कार, कार की हेडलाइट्स पे लगा होता है, स्कूटर्स पे लगा होता है। ये सब क्या होते हैं, कॉन्केव मिरर होते हैं। अगर कॉन्वेक्स मिरर की बात करें तो कॉन्वेक्स मिरर जो होते हैं वो साइड मिरर और रियर व्यू मिरर जो होते हैं व्हीकल्स में उसके लिए इस्तेमाल होते हैं। कर सकते हैं आसानी से, है ना इजी। तो उम्मीद करती हूँ तक समझ में आ गया होगा। Now your first question is which surface of a stainless spoon act as. अब बताइए कौन सा सरफेस स्पून का कौन सा काम करेगा, कॉन्केव मिरर कौन सा काम करेगा और कॉन्वेक्स मिरर कौन सा काम करेगा। यानी कि जो बाहरी हिस्सा है वो कॉन्केव मिरर होगा या अंदरूनी हिस्सा कॉन्केव मिरर होगा, क्या होगा। चलिए आंसर देखते हैं।
तो देखिए बेटा, यहाँ पे मैंने दोनों का इंग्लिश और हिंदी एक साथ ही कर दिया है, आप लोग देख लेंगे हिंदी में क्या लिखते हैं कि जो आपके गोलीय दर्पण होते हैं यानी आपके स्फेरिकल मिरर्स होते हैं, जिसे हम इंग्लिश हिंदी में बोलते हैं अवतल, उसे इंग्लिश में बोलते हैं कॉनकेव, उत्तल जिसे हम इंग्लिश इंग्लिश में बोलते हैं कॉन्वेक्स। ठीक है, तो इसमें देखिए कॉनकेव जो है आपका वो क्या काम करता है, उसमें आपके चम्मच की जो भीतरी सतह होती है वो होती है अवतल, इनर साइड है ना, अंदर का हिस्सा कॉनकेव, बाहरी हिस्सा जो होता है वो आपका उत्तल यानी कि आउटर साइड यानी कॉन्वेक्स। ठीक है, लिख सकते हैं आसानी से। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी आपको अगला क्वेश्चन लिखा है, write any two properties of an image formed by a convex mirror. Convex mirror पर बनने वाली जो तस्वीर है, जो इमेज है, उसकी क्या क्वालिटीज़ होंगी, क्या प्रॉपर्टीज़ होंगी, कैसी होगी वो, चलिए इसका आंसर देखते हैं। अब देखिए आप इसका आंसर ऐसे लिख सकते हैं, the image formed by a convex mirror, एक कॉन्वेक्स मिरर के द्वारा जो इमेज बनती है is always formed behind the convex mirror, वो हमेशा कॉन्वेक्स मिरर के पीछे होती है। इट इज़ वर्चुअल, वर्चुअल होती है, उल्टी होती है, रेट होती है और स्मॉलर देन होती है ऑब्जेक्ट से, यानी ऑब्जेक्ट से क्या होती है, छोटी होती है। ठीक है, कर सकते हैं आसानी से। आ, अगर बेटा आपको ये चीज़ समझ में ना आए तो आप लोग एक बार सिक्स क्लास की वीडियो देखिएगा आज की साइंस की, आ, उसमें भी मैंने इसी के बारे में पढ़ाया है। उसमें एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ पढ़ाई है जिसे हम लोग कहते हैं पिन होल कैमरा, उसको देखिएगा, वो बहुत इंटरेस्टिंग है। अगर आप लोग को मौका मिले तो उसे बनाने की भी कोशिश कीजिएगा। ठीक है, चलिए तो इसे आप लोग कर लेंगे, आगे पढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन यह लिखा है, write any two use of concave mirror. Concave mirror के कोई दो इस्तेमाल आप बताइए। चलिए इसका आंसर देखिए, वीडियो को हम फिनिश करेंगे। देखिए आप इसका आंसर लिखेंगे, concave mirror are used, are mainly used in the torches, search lights और हेडलाइट्स ऑफ व्हीकल। ठीक है, कर लेंगे आसानी से। चलिए तो आज की worksheet को हम यहीं ख़त्म करते हैं। अच्छी वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.